नमस्कार आप देख रहे हैं दा भारत खबर मैं हूँ आपके साथ प्रमोध रिसालिया इस वक्त हम है हर्याना के डवाली विदानसवाश शेत्र में कि डवाली विदानसवाश शेत्र सिर्सा जिले में आता है सिर्सा लोकसवाश शेत्र में भी आता है यहां हम इसलिए हैं क्योंकि अगले साल 2024 में विदानसवाश दोनों चुनाव होने हैं पहले लोकसवाश चुनाव होंगे और उसके बाद अर्याना में विदानसवाश चु जोसते हैं और आने वाले चुनाव में क्या देखते हैं क्या यहां की जो मुझूदा सरकार है खटर सरकार उन्होंने लोगों की जो पैक्षाएं थी उनके उपर खरा उत्री है क्या ग्रामिन जो आंचल है उसके अंदर जिस तरीके का विकास होना चाहिए जिस तरीके के पूरे करपाई है पिछले दस सालों के अंदर करीब क्योंकि अगले साल चुनाव होने हैं तो N 사고 grouping हो फांच सालों से रिखतार है दो लोगों से जानने की कोशिश करते की ये क्या कहते हैं पानी पहुंचा दिया अभी पीछे जब नाली आई थी तो बहुत पानी आया था पीने वाली पानी के समस्या मुख्या तो यहां के जो लोकल विधायग है अमित सिहाग तो वह उनसे सिकायद नहीं करते हैं करते हैं तो अब की बार जब चुनाव होंगे तो आप लोग क्या सोचते हैं क्या खटर सरकार ठीक काम कर रही है आगे भी कंट्यूनिद हैगी कुछ नहीं किता है कम नहीं सरकार नहीं साल होगे मकान हो लेओ पुठे मुड़ जान दे हैं उस मकान नहीं मिला किसे ग्रीव नों कुछ उलती नहीं आएगी तो आने वाले चुनाव में क्या लग रहा आपको यह जो एक परिवर्तन यात्रा निकली है इने लों की यह इससे कोई असर हुआ है क्या लोगो में पता लगूगा नहीं तो आपके इसाब से हर्याना में इस बार किसकी सरकार होनी चाहिए अधिया जो कम नहीं हो यह जो जो और पाइटी है आम आजमी पार्टी उसका कुछ दिखता है कि वो के रहे अभी की बार आज आज आए नहीं साधे रहनी ताहली कोई नहीं आया उना ना यह जो डवाली का शेत्र है हमारा जो इलाका बढ़ता है यह पंजाब से भी लगता हुआ है वहां भी आम आजमी पार्टी की सरकार बन गई हां जी इदर दाले था कोई हो ना को रेली नी कितिना कोई आया कोई लोक चांब है कि अब की बार लोकसभा चुनाओ भी होने अगले साल बर्धानमंत्री किसे देखना चाहते हैं नरेंदर मोदी राहुल गांदी अ लोकी पिर से थीक नहीं है क्योंकि मनीपूर में पिछले तीन महेनों से वहां पर दंगे हो रहे हैं लोग आपस में लड़ रहे हैं अब हरियाना में भी जो भी जैपी की सरकार सेंट्र में भी बीजेपी की सरकार अब भी पिर आप गरें मोदी पिच्छे हो रहे हैं किया नाम जी आपका बुक्ता संगा जी मुझे ये बताईए कि आपके गाउं में जो है और किस तरीके का आपको लग रहा है कि काम हुआ है सरकार ने अच्छा काम की एक पीछे यहां का दोरा भी किया था उन्होंने तो कुछ देह कर नहीं कि आप लोग आपके बहुत भी जाने कितना सब्स्ता हो गया सब्स्तों हो गया है और है ना सड़े गैरां सव पिया का गिरीवनु सड़े गैरां सव पिया एक मिने चे बाच्चत नहीं मन दी ते जड़ा सलेंडर का देना पड़ालुगा हो आप लोग किसान है मोदी जी दो कह रहे थे कि 2022 में जो आए किसानों की आए दुगनी हो जाएगा अप तेहीं चल रहा है मुझे बताएगे हर्याना में खटर सरकार अब की बार फिर से आएगी या फिर आप बदलाओ चाहते हैं मुझकल लाओ जाते हैं को इस बार आपको क्या लगता है कि कि सरकार बननी चाहिए अर्याना में अब क्या यह स्मझेश नहीं है फिर भी कह रहे हैं अर्य है पाल लो आगान तर्म यहां भंगां मैं नए शुट भंडाइं एक पाद सानु ग्मकरूट अधर मचांग आपला अब दूसरों को कहीं दूसरों के पास ना आ जाए हैं ना हमारे सर्पा कर लेके लेकिन कि सरकार किसके बाद क्या नाम है आपका गेज इसंग अच्छा मुझी एक बात बताईए बाबाजी अब जो मुझूदा सरकार है खटर सरकार ठीक काम कर रही है क्या अच्छा अपने पिंड़ चे कम होंदा है कुछ मैं ता नहीं होंदा नहीं होंदा तो त्यन साल होगे के अच्छा बनी इस फिर मैं काम की मैं खाम होंदे है तो फिर कौन कम करूगा यह मालक नुब करना रहा है तो अच्छा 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 की करिए फिर केड़ी पाइटी तानु लग दिये भी वदियार होगी कोई पाइटी कोई पाइटी कहें नहीं सब्सक्राइन लोकांगा क्या नहीं मैं पका मांगिरा मुझे एक बात बताईए कि जो मुझूदा सरकार है खटर की यह वाओं के लिए गाओं देहात के लिए काम वाम कर रही है कि नहीं जी क्या क्या समस्या यह पहले तो मकान वुक्त आ जाते हैं गरीव के अभी वह भी नहीं आ रहा रहा कुछ न बीच में खड़ी आओ पानी बोर का वित्ते हैं ना पानी है ना मकान मकून मन रहे कोई गरीब होंगा मकान भी नहीं आए कोई विकास नहीं हो रहा तो भी यह जो आपने पिछली बार कॉंग्रेस की विदायक अमित श्याग को जिताया है अमित श्याग आपकी आवाज इसका कोई असर दिख रहा है लोगों के अंदर कोई ऐसी चर्चाएं हो रही है कि अगला जो चुनाव है वो किसके पक्स में जा रहा है फिर ज्यादा हो नहीं यह 20% लगता है भी यह लोग असर है आपके हिसाब से क्योंकि आप यूआ है और हर्याना जो है वो बेरोजगा पूरे देश में तो आपके हिसाब से क्या लग रहा है कि आने वाले चुनाव में किस पार्टी की सरकार हर्याना में बने जो लोगों के मुद्दे उठाए लोगों की काम करें देखो जी कौन सी पार्टी तो खरी उत्रेगी हो कॉंग्रेस है बीजेपी है इस पार तो एक और नई पार्टी आमाद्मी पार्टी भी है इने लो है जेजीपी है यहां तो जी विकास कर सकती है और यह कर सकती है कौन सी इने लो इसा क्यों लगता आपको लगता है जी क्या नाम आपका बूप अच्छा मुझे यह बताईए कि आपके अपने गाउं में काम वाम होरे क्या काम नहीं हो रहे है तो फिर यह समस्या दूर कौन कड़ेगा प्रिवर्तन यात्रा अब यह सिंग चुटाला ने निकाली थी इसका अशर दिख रहा कुछ है अभी तो आपके रहे थे चुटाला वाले करेंगे कुसा हो लाइन बिलू करी तो यह हुआ काम नहीं विदािक है आपने लोगों के समस्याने जो है पांने करेंस केया अब Mayकर आप बोलिए कि भाई है हमारी समस्य है ठीक नहीं हुआ है सारी जा रहा है डिशी के जा रहा है आगी केश कर जा रहा है अजय ताहु जी एक बात और बता दिए देश का प्रदानमंत्री किसको होना चीए इस बार आप दी रहुल गांदी अर्मीन केशरीवाल है अच्छा क्यों है वह काम करें है को यह अच्छा सब्सक्राइब कर दो झाल झाल